राम मंदिर बड़ी बात नहीं, उसका विवाद खत्म हुआ ये बड़ी बात है।
हम्म।
जैसे हम किन्नर समाज रहते हैं वैसे आम जनता क्यों नहीं रहती?
हाँ।
कोई हमारे में हिंदू है, कोई मुस्लिम है, फिर भी हम एक जगह रहते हैं, एक थाली में खाते हैं।
हम्म।
हमारे मंदिर भी है, मस्जिद भी है घर में, और जैसे चारों धर्म को मानते हैं हम, सातों धर्म।
हम्म।
ऐसा हो गया आजकल के किन्नर भी ज़्यादा अति करने लग गए हैं।
हम्म।
अगर समानता का अधिकार तो हमें चाहिए ही नहीं, क्योंकि हमारे तो दुनिया ही अलग एक तरफ पड़े हैं।
हम्म।
किसी के यहाँ जाओ कोई प्यार की नज़र से देखता है, कोई घृणा की नज़र से देखता है कि जिनके पास खाने को नहीं था, पीने को नहीं था, तो मैंने कुछ नहीं करा, ये सब आप ही लोगों का था और मैंने आप लोगों में लगाया। हजार हजार रुपये प्रति परिवार हमने दिए, कई ज्वेलरी भी हमने इस दौरान बेची।
नमस्कार, मैं सुदेश और आप देख रहे हैं jhalko India. Jhalko इंडिया पर आपका स्वागत है। कहते हैं कि वैसे तो थर्ड लिंग को उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर इनको दर्जा दे दिया गया था। मैं किन्नर समाज की बात कर रहा हूं। आज ऐसे ही समाज के बीच में मैं खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं कि आज मैं इनके बीच में बैठा हूं। लेकिन हमारे देश की संकुचित सोच ने इस समाज को हमेशा एक तीसरी नजर से देखा है। ईश्वर का बनाया हुआ एक अंग है, सभी के पास है और उसी अंग के हम नुमाइंदे हैं। bikaner में मैं आपको बता दूं कि लॉकडाउन के दौरान इस समाज ने इतनी मेहनत करके और लॉकडाउन के अंदर इतना जो भले का काम किया है, आज उससे मैं रूबरू करवाऊंगा आपके सामने। मैं बात करूंगा और बात करके पहलू पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि किस प्रकार से यह समाज भी दया और करुणा से भरा हुआ है। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने bikaner में लॉकडाउन के दौरान इतना अच्छा काम किया है। आप धन्यवाद के वाकई में पात्र हैं।
जी, ये धन्यवाद के पात्र मेरे bikaner की जनता है, क्यों कि आपका ही माल था, मैं कहीं से कमा के नहीं लाई। जब मेरी जनता पे विपता आके पड़ी थी कि वो बिल्कुल परेशान थे कि जिनके पास खाने को नहीं था, पीने को नहीं था, तो मैंने कुछ नहीं करा, ये सब आप ही लोगों का था और मैंने आप लोगों में लगाया।
हम्म। दर्द होता है कहीं ना कहीं, अपने भारत जैसे लोकतंत्र में रह रहे हैं, सरकारें चेंज होती गई, भाजपा की आती गई, कांग्रेस की आती गई, उन्नीस सौ चौरानवे में कानून बन जाता है, सारा कुछ हो जाता है, लेकिन फिर भी इतना समय लग गया आपको अधिकार देते देते।
कि आज हम कहाँ के तो बच्चे हैं और कहाँ आके बैठे हैं। किसी का माँ बाप का घर किधर है, किसका माँ बाप का घर किधर है। कानून व्यवस्था ऐसी है कि कर दे तो सब कुछ, नहीं करे तो कुछ नहीं। अगर समानता का अधिकार तो हमें चाहिए ही नहीं, क्योंकि हमारे तो दुनिया ही अलग एक तरफ पड़े हैं।
हम्म। हम्म।
किसी के यहाँ जाओ कोई प्यार की नज़र से देखता है, कोई घृणा की नज़र से देखता है, कोई ये नहीं सोचता कि ये केवल दुआ देने वाले हैं, दुआ देने के लिए बने हैं।
jhalko hanumangarh ने आपके hanumangarh में आवाज बुलंद की थी, आवाज उठाई थी, और आज मैं ऑन एयर ये प्रॉमिस कर रहा हूं आपसे कि जब भी आपको हमारी जरूरत पड़े, jhalko bikaner और jhalko India, jhalko जितना भी मीडिया प्लेटफॉर्म है, हम हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
लॉकडाउन में विचार कैसे आया कि हमें लोगों की मदद करनी चाहिए?
लॉकडाउन में ऐसे विचार आया कि किशनगढ़ के अंदर किसी ने कॉल किया कि मेरे घर में खाने को नहीं है। प्रशासन ने तुरंत उनकी हेल्प करने के लिए इंसान भेजे।
हम्म।
जब उनके घर में देखा गया तो उनके घर में ऑलरेडी एक महीने का राशन था।
हम्म।
तो मैंने कहा यार ये गलत बात है। तो हम बस्ती फिरते सबके घर घर जाते हैं, किसी के बच्चा हुआ, शादी हुआ, तो मैं क्या अपन ऐसा करते हैं, अपन जानते तो हैं तो अपन घर घर राशन बांटते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
जिनको जानते तो हमने, हमारे पार्षद साहब थे काकड़ा जी किशनगढ़ में, उनसे संपर्क किया, काकड़ा जी को बुलवाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं क्या आप भी वार्ड पार्षद हो, आप भी जानते हो, तो आप भी घर घर से छटनी करो और कुछ छटनी मैं करती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो फिर हमने मंगा के राशन एक जगह इकट्ठा किया, उनको बांटा।
हम्म।
फिर राशन बांट के भी दिल में संतुष्टि नहीं आई तो हजार हजार रुपये प्रति परिवार हमने दिए।
हम्म।
कोई बड़ा परिवार था तो उनको पाँच पाँच हजार भी हमने दिए।
हम्म।
बन मुट्ठी हमारे घर बुला बुला करके कभी हमने राशन दे दिया।
हम्म। हम्म।
अब इनके अंदर इतने, इस घर में इतने तो आदमी बीमार रहते हैं, या बच्चे हैं ये बीमार हो सकते हैं, या इनको दूध पानी का चाहिए, तो ऐसा करा, किट बना बना के हमने घर घर बांटा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यहाँ तक के जो हमारे पास जुड़ा हुआ था वो भी, और जैसे हम किन्नर समाज है, हम लोग क्या करते हैं कि सदा सुहागन का रूप अपना के रहते हैं, नाक में कान में पहनना ओढ़ना, ज्वेलरी वगैरह।
हम्म। हम्म।
तो कई ज्वेलरी भी हमने इस दौरान बेची।
बहुत बड़ा दिल है आपका। और कभी सरकार से प्रोत्साहन मिला या कलेक्टर महोदय से प्रोत्साहन मिला कि वाकई में आपके समाज ने इतना अच्छा काम किया लॉकडाउन के दौरान, हालांकि बड़े-बड़े लोग नहीं कर पाते?
जी हमारे bikaner के अंदर करा, खूब हमारा सम्मान भी करा, मान भी करा।
आ, मैंने ट्रेन्स के अंदर कई बार देखा है, लोग ये कहते हैं जब भी आप, आ, आपका समाज है जो जाते हैं, लोग ये कहते हैं कि कोई काम धंधा क्यों नहीं कर लेते।
एक पर्सन का मैं आपको इसका एक छोटा सा जवाब ये देना चाहूँगी कि जो गद्दी से विलोम करता है किन्नर, ने तो वो कभी आपको चौराहे मांगता मिलेगा, ने आपको ट्रेन मांगता मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक्चुअल में ऐसा हो जाता है जो गद्दी पर गुरुओं के साथ नहीं रहना चाहते हैं, गुरुओं को तिरस्कार करके बाहर निकल, निकाल दिए जाते हैं, वे अपने जीवन यापन के लिए ये धंधे करते हैं ट्रेन वगैरह के।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। तो ऐसे लोगों का कहीं ना कहीं बहिष्कार होना चाहिए।
वो बेरूपिया लेडीज सांग करके आया, वो लेडीज सांग करके मांग रहा है, तो किन्नर समाज उसकी ऊंधी धारणा पेश कर देती है कई दफे, ये हमारा रूप करके मांग रहा है, हमें बदनाम कर रहा है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
उनको जब भी पकड़ना चाहिए कि वो अगर ताली बजा के अपने आप को किन्नर घोषित करता है तो उनको पकड़ना चाहिए।
हम्म।
और वो जाके ठीक कहवे कि भाई मैं तो स्त्री वेश में आया हूँ, मैं बेरूपिया हूँ, लाओ मेरा इनाम दो, तो उसको कुछ नहीं कहना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। सबसे पहले मैं आपका नाम जानना चाहूंगा, जो आपका नाम है जो चर्चा में चल रहा है आजकल bikaner के अंदर।
राम राम सा खम्मा घणी।
मेरा नाम मुस्कान बुआजी है, मैं हवेली में रहती हूँ, गद्दीपति किन्नर हूँ।
कैसा लग रहा है आपको एक नई परंपरा में आकर के, एक जिम्मेवारी की आ, मतलब दहलीज तक आकर के कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लगता है।
लालगढ़ से गद्दीपति हूँ, रुखसार बाई।
हाँ हाँ। आ, अगर मैं बात करना चाहूँ लॉकडाउन में, लॉकडाउन में आप भी साथ थे, कदम से कदम मिलाकर चल रहे थे, क्या अनुभव किया आपने?
हाँ जी। थोड़ा दुख हुआ और जो भी है सहायता हमने करी वो सब अच्छे करी।
सरकार से क्या सुविधाएं हैं जो मिलती है आपको, जैसे एक नॉर्मल इंसान को मिलती है?
नहीं,
वो नहीं मिलती। तो ये कहीं ना कहीं दुख होता है कि आज़ाद देश की गुलाम तस्वीर अभी तक भी पड़ी है।
हमें भी थोड़ा सुने सरकार, हमारी भी सुने, जनता की भी ज़्यादा सुने, कोई कैसे हाल में जी रहे, कोई कैसे हाल में जी रहे, उनकी सबकी सुने।
हम्म हम्म हम्म। आपका यहाँ पर वो दिनचर्या कैसी रहती है?
योग वगैरह, मंदिर मस्जिद सब जाते हैं।
हाँ। अच्छा, इस हवेली के नीचे, इस छत के नीचे मंदिर मस्जिद सब है?
हाँ, दो है हमारे, एक यहाँ है और एक हमारे करमीसर में, वहाँ मंदिर है और यहाँ हमारे मस्जिद है और यहाँ भी मंदिर है।
हाँ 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 हाँ। तभी मैं कहता हूं कि इज्जत करना सीखो इस समाज की। क्यों? क्योंकि आप एक नॉर्मल कंडीशन में होते हुए भी आज धर्म के नाम पर हिंदू मुस्लिम करके इस देश को बांट दिया है। इनसे सीखिए कि किस प्रकार एक ही छत के नीचे मस्जिद भी, इबादत भी हो सकती है और पूजा भी हो सकती है।
हमारे को कोई नहीं कहता कि कोई कौन सा धर्म अपनाओ।
हाँ।
हम हिंदू हैं तो हिंदू के जैसे सेवा करते हैं और मुसलमान की भी करते हैं, और मुसलमान होते हैं वो हिंदू के भी करते हैं और मुसलमान भी।
हाँ।
हमारे को कोई किसी से ज़बरदस्ती नहीं है कि मुसलमान अपनाओ कि हिंदू के धर्म अपनाओ, जैसा कोई है वैसा अपना अपना धर्म चलाओ।
हाँ।
मैं एक छोटी सी बात कहना चाहूँगी, क्यों कि किसी को बुरी ना लगे, एक शब्द भी निकालो तो सोच के निकालो।
हम्म। हम्म।
सनातन धर्म एक ऐसा धर्म है जिसके अंदर किसी जीव धारण पशु को भी तकलीफ पहुंचाना महापाप है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, बोलते चालते इंसानों को हम दुखी करते हैं, तो कितनी बुरी बात है।
हम्म। हम्म।
हम पाप कमा रहे हैं या पुण्य।
हम्म।
और यही कहना चाहूँगी, मुसलमान भाइयों से पूछना चाहूँगी कि जब तुम्हारे इस्लाम के अंदर ये आया है कि किसी को दुख नहीं पहुंचाना, और यहाँ तक हमारी सुनने में ये आया है अगर एक सींग वाली बकरी बिना सींग की बकरी को मारेगी तो उसका भी कयामत के दिन हिसाब होगा, ये भी हमारी सुनने में आया।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर आपका हिसाब नहीं होगा जो आप, आप शरीर में इतनी बात कर रहे हैं।
हम्म।
आपके धर्म में, मुस्लिम धर्म में ये भी आया है, हम कहते हैं निंदा, ये कहते हैं गिबत।
हम्म। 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 हम्म।
जब किसी की चाड़ी चुगली आप करते हो उसको भी आपने गुनाह अजीम कहा गया है, तो फिर आप यारो ये भड़काऊ भाषण देते हो, ये हिंदू, ये मुसलमान, ये फलाना, ये ढिमका, तो इससे क्या हासिल करते हो?
हम्म। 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 हम्म।
आप अपने आप को गुनहगार बनाते हो, मोहल्ले में रहते हो उस मोहल्ले के अंदर अशांति का माहौल पैदा करते हो, जिस शहर में रहते हो उस शहर में अशांति का माहौल पैदा करते हो और एक दूसरे को कट्टरपंथ का पाठ पढ़ाते हो।
हम्म। हम्म।
तो न तो हिंदू भाई को हिंदू मुसलमान करना चाहिए, न मुस्लिम भाई को हिंदू मुसलमान करना चाहिए।
हम्म।
अपना अपना धर्म अपनी अपनी ज़िम्मेदारी से बिल्कुल राइट निभाते जाओ।
हम्म।
कोई हिंदू होगा न कोई मुसलमान होगा, इंसान केवल इंसान ही होगा। तो राम मंदिर बनना बड़ी बात नहीं, राम तो हमारे हृदय में है।
हम्म।
ये विवाद खत्म होना बड़ी बात है कि विवादित हिस्सा हट गया हमारे देश से।
हम्म। हम्म।
इसके नाम पे हर चुनाव में दंगे होते थे, हर चुनाव में राम मंदिर के भाषण दिए जाते थे, अब नहीं दिए जाएँगे।
हम्म। मैं भी समझ रहा हूं और हमारी ऑडियंस है वो भी समझ रही है। फिलहाल बेबाकी से आपने मेरे प्रश्नों का उत्तर दिया, आपका तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जय श्री कृष्ण।
तो ये थे हमारे साथ पूरा एक समाज जुड़ा हुआ, इस समाज के साथ मैं आज जुड़ा हुआ था और आपसे एक प्रॉमिस करता हूं, एक वादा करता हूं कि समय समय रहते मैं इस समाज के साथ वापस जुड़ता रहूंगा, इनकी तक, तकलीफों को आपको अवगत कराता रहूंगा और इनकी तकलीफों को बारीकी से जानने का भी मैं काम करता रहूंगा। आप वेट करते रहिएगा मेरे नेक्स्ट एपिसोड इनके साथ। तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिए झलको इंडिया।